हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope that you all are fit and fine. आज हम class 10 की poem number 6 Amanda from First Flight book हम उसकी समरी करेंगे। तो देखेंगे कि हमें इस पॉम में क्या बता रखा है। Amanda is a very interesting poem written by a famous poetess RobinKlein. देखो, यह जो कविता है वो एक बहुत ही अच्छी कविता है जिसे कवित्री RobinKlein ने प्रेजेंट किया है, जो कि बहुत ही एक प्रसिद्ध कवित्री हैं। This poem signifies that every child has a fancy world of imagination during childhood. देखो, चाइल्डहुड का मतलब होता है बचपन, और इमेजिनेशन में घूमना मतलब अपनी ही एक अलग सी दुनिया ख्यालों वाली बनाई, बनाना। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर फॉर्म में हमें जो पोइटेस है वो ये बताना चाहती हैं कि हर बच्चा जो है उसका बचपन के दौरान, बचपन में अपनी ही एक अलग दुनिया होती है इमेजिनेशन की, जिन्हें वो बहुत ही एंजॉय करते हैं। But when they start growing up, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वो बड़े होते जाते हैं, their parents start nagging them. Nagging का मतलब होता है हर छोटी छोटी बात पे रोकना, टोकना, समझाना, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो हम, हमारे साथ भी ऐसा ही होता है ना कि जब हम बड़े होते हैं तो हमें हमारे पेरेंट्स सिखाते हैं कि ये चीज आपके लिए सही है, ये चीज आपके लिए गलत है, आपको ये करना चाहिए, आपको वो नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से इस पर्टिकुलर फॉर्म में भी हमें कुछ ऐसा ही जिक्र देखने को मिलेगा। एंड पेरेंट्स और क्या एक्सपेक्ट करते हैं, and want them to be responsible, मतलब वो बच्चों से ये चाहते हैं कि वो रिस्पॉन्सिबल बने, मतलब जिम्मेदार बने। अब देखते हैं इस पर्टिकुलर फॉर्म में हमें क्या बता रखा है। In this poem the poetess tells us about a girl named Amanda who is always instructed by her mother. इस पर्टिकुलर कविता में हमें जो कवित्री हैं वो एक बच्ची के बारे में जिसका नाम Amanda है, जिसके नाम पर हमारी ये पॉम का नाम भी बेस्ड है, इस लड़की के बारे में बता रही हैं जिसे हमेशा हर वक्त कुछ आज्ञाएं मिलती हैं, कुछ आदेश मिलते हैं, कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं। किससे मिलती हैं? अपनी मदर से। She is instructed not to bite her nails. Bite का मतलब चबाना होता है और नेल्स का मतलब नाखून होता है। तो इसका मतलब पहली इंस्ट्रक्शन, पहली गाइडेंस, जो पहली रोक टोक की जा रही है या जो समझाया जा रहा है, क्योंकि हम इसे रोक टोक नहीं बोलेंगे, इस ये तो अच्छी बात है कि हमें, हमें हमारे नेल्स नहीं चबाने चाहिए। तो जो पहली इंस्ट्रक्शन Amanda को उसकी मदर के द्वारा मिलती है वो मिलती है कि उसे अपने नेल्स नहीं चबाने हैं, not to hunch her shoulders, और ना ही अपने कंधों को हिलाना है या झुकाकर बैठना है। एंड सिट स्ट्रेट, और उसे किस तरीके से बैठना है, सीधे बैठना है। मतलब एक तरीके से हम कहते हैं ना कूब सा निकाल कर बैठना, तो वो नहीं निकाल कर बैठना है, उसे सीधा बैठने के लिए इंस्ट्रक्शन दी जा रही है उसकी मदर के द्वारा। बट द चाइल्ड फील्स, लेकिन जो बच्ची है वो क्या महसूस करती है, that her freedom is being curtailed. Curtailed का मतलब होता है रोक लगना। तो यहाँ पर है कि उसे ऐसा महसूस होता है कि उसकी आजादी जो है वो उससे छीनी जा रही है। She wishes to drift in sea like a mermaid. Mermaid का मतलब होता है जलपरी और ड्रिफ्ट का मतलब होता है खुशी के मारे गोते लगाना। तो वो विश करती है कि काश मैं समुद्र की एक जलपरी ही होती तो मुझे आजादी होती, मैं जैसे मर्जी अपनी लाइफ को एंजॉय करती। तो she is again instructed to do her homework. फिर से उसे एक इंस्ट्रक्शन दी जा रही है और वो इंस्ट्रक्शन इस बार क्या है कि Amanda अपना होमवर्क कंप्लीट करे, clean her room and shoes, और टाइडी करे। टाइडी था ना पोएम में, तो टाइडी का मतलब क्या होता है, क्लीन करना। तो क्लीन हर रूम मतलब अपना कमरा साफ करे, अच्छे से सजा के रखे, कोई भी सामान इधर उधर बिखरा हुआ ना हो, और अपने शू भी क्लीन करके रखे, मतलब अपने जूते भी क्लीन करके रखे। एट दिस, अब जब उसे ये इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं तो वो क्या सोचती है, at this the girl wishes, तो वो कामना करती है to be an orphan. Orphan का मतलब होता है अनाथ, जिसके माता पिता ना हो। तो वो ऐसी उम्मीद करती है कि काश मैं ऑर्फन ही क्यों ना होती। रोमिंग फ्रीली इन स्ट्रीट्स, और गलियों में, डस्टी स्ट्रीट्स में, जो धूल मिट्टी वाली गलियाँ होती हैं वहाँ पर आराम से, रोमिंग का मतलब घूमना फिरना होता है, आजादी के साथ घूमती फिरती। शी थिंक्स और विशेज, वो सोचती है या ऐसी विश कर रही है, मतलब उम्मीद लगा रही है, टू बी रेपुंजल। रेपुंजल जो है वो एक प्रिंसेस की कहानी है, अगर आपने कभी देखी हो टीवी पे तो टेलीविजन पे भी आपको ये पर्टिकुलर कहानी देखने को मिलती है कि एक बहुत बड़े टावर पे एक प्रिंसेस रहती है जिसके बाल बहुत लंबे होते हैं, और एक दिन एक, रा, एक राजकुमार आता है, उसके बालों के जरिए वो टावर के टॉप पर पहुँचता है और उसे आजाद कर कर ले जाता है। लेकिन जो यहाँ पर Amanda है वो अपने आप को रेपुंजल से कंपेयर तो कर रही है, लेकिन यहाँ पर वो आजादी नहीं चाहती। यहाँ पर वो चाहती है कि वो जिस तरह से रेपुंजल उस टा-, टावर में अकेली रहती थी, उसे कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं था, तो वो भी यही उम्मीद करती है कि वो भी एक तरीके के एक टावर, टावर में चले जाए, चली जाए, रहे, हाई टावर में रहे, ऊँचे एक टावर में जाकर रहे जहाँ पर उसे डिस्टर्ब करने वाला कोई भी ना हो, जहाँ पर वो अलोन यानी कि अकेली रहे।
सो, इसलिए we can say that the poetess through this poem is telling about the strong desire of liberty. Liberty का मतलब होता है freedom of a little child. तो जो एंड में हमें एक कंक्लूजन दिया गया है वो कंक्लूजन कुछ इस प्रकार से है कि इस पर्टिकुलर पोएम में या के जरिए हमें कवित्री ये बताना चाहती हैं कि किस तरीके से एक छोटी बच्ची जो है वो अपनी आजादी के लिए कितनी तत्पर है, कितनी स्ट्रांग डिजायर है, कितनी मतलब ज्यादा उम्मीद वो लगा रही है, कितनी ज्यादा उसकी इच्छा स्ट्रांग है कि उसे काश आजादी मिल जाए। मतलब वो अपने पेरेंट्स की तरफ से मिलने वाली इस नैगिंग, इस डांट, इस समझाने वाले कंसेप्ट से कहीं दूर भागना चाहती है। तो आई होप कि आपको ये पर्टिकुलर पोएम की समरी समझ में आ गई होगी और समरी अच्छी भी लगी होगी, क्योंकि कुछ कुछ ये समरी हमसे मिलती जुलती है, हमारी आदतों से मिलती जुलती है, क्योंकि हम सबके साथ इस तरीके से ही होता है जब हम बचपन के फेज से गुजरते हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक करिए वीडियोस को। हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ मिलेंगे। Thank you so much.